परियस इस वक्त की बड़ी खबर पीडित परिवार से मिलने पहुचे सपा मुखिया देवरिया में तेज हुई सियासी हलचल देवरिया कांड पर यूपी सरकार को अकली शादों ने बताया फेल देवरियस इस वक्त की बड़ी खबर सामने आ रही है जहां पर सपा मुख्य अकलेश यादो पीडित परिवारों से मिलने पहुचे पूर्मुकमंत्री अकलेश यादो दिवरिया के फते पुर्गाव पहुचकर सत्य प्रकाश दूबे के घर पहुचे जहां पर परिवार के किसी भी सदस्य से मुलाकात नहीं हुई सत्य प्रकाश दूबे और उनके परीजनों की तस्वीरों पर मल्यात्मन कर शद्धाज दी दी उसके बाद अकलेश यादो प्रेम चंध यादो के घर पहुचे जहां पर उन्होंने प्रेम चंध यादो की तस्वीर पर पुश्प चड़ाते हुए शाधाली अर्पित की और परिवार से मुलाकाद कर अपनी समवेदना व्यक्त की अकलेश यादों ने पत्रकारों से बात करते हुए कहा कि बीजेपी की नियत साफ नहीं दिखाई दे रही है भाजपा देश को बरबाद करना चाहती है ये हाल रहा तो लोग अपना वोट नहीं डाल पाएंगे दूसरी तरफ अकलेश ने कहा कि उत्तर परदेश में कहीं और ऐसी घटना नहीं देखने को मिली इस घटना से आम जन्मानस में आकरोश है योगी बाबा के ग्रह जन्पत के बगल में ये घटना दुर्भाग पूर है इससे ये साफ पता चलता है कि पूरे उत्तर परदेश में कानून वरस्था पूरी तरीके से फेल है